स्वागत है आपका हिंदी मधुर्गीद ग्यान चैनल में हमसे जुड़े रहने के लिए हिंदी मधुर्गीद ग्यान चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलते रहें नाग पंचमी कब है दो हजार बाइस दो या ती नगस्त जाने सहीती थी पूजा का शुब मोर भूल कर भी न करें ये एक काम पंचान के अनुसार सावन मास के शुक्ल पंचमी तितको नाग पंचमी का त्योहार मनाया जाता है इस दिन भगवान शिव के आभूशन नाग देवता की पूजा की जाती है शास्त्रों में नागों की पूजा की परंपरा काफी प्राचीन रही है सावन का महिना भगवान शिव का प्रियमा है भगवान शिव नाग को अपने गले में धान की रहते हैं जिस कारण सावन मा की नाग पंचमी बेहत खास मानी जाती है इस दिन भगवान शिव और नागों की पूजा करने से घर में सुख सम्रधी आती है आज हम आपको साल 2022 सावन मा नाग पंचमी पर्व की शुबितिती पूजा का शुब मुर्थ पूजा वेधी नियम और इस दिन भगवान शिव और नाग देपता को प्रसंद करने के लिए के जाने वाले उपायों के बारे में बताएंगे नाग पंचमी शुब मुर्थ 2022 साल 2022 में नाग पंचमी का तिवहार अगस्त मंगलवार के दिन मनाया जाएगा नाग पंचमी पूजा का शुब मुर्थ होगा 2 अगस्त प्रता काल 5.43 मिनट से प्रता काल 8.25 मिनट तक पूजा की कुलवती 2 घंट 42 मिनट की होगी पंचमी तिति प्रारम होगी 2 अगस्त प्राता काल 5.13 मिनट पर पंचमी तिति समाप्त होगी 3 अगस्त प्राता काल 5.41 मिनट पर नाग पंचमी पूजा विदी धार्मिक मानेता अनुसार नाग पंचमी के दिन नागों की पूजा करने से जीवन के संकुटों का नाश और मनवांचीत्वलो की प्राप्ति होती है नाग पंचमी के आरादि देव नाग देथना है इस दिन अनंत वासु की महापद्म आधि नाग अश्टको की पूजा की जाती है इस दिन प्राता इसनान के बास्वक्ष वस्ते धान कर पूजा इस थल में एक चौकी पर नाग देव का चित्रिया प्रतिमा स्थापित करें अब सबसे पहले जल में कच्चा दूद घी चीनी मिला कर उनका अभी शेक करें और इसके बाद हल्दी रोली चावर और फुल चुड़ा कर नादेवता की पूजा करें पूजा के बाद व्रत गता पढ़कर आर्ति कर लें नाग पंचमी नियम पुराणों की अनुसार नाग पंचमी के दिन का लाप्राप्त करने के लिए इस दिन भूमी ना खो दें नाग पंचमी पर नागों का दूद से अविशेक करना चाहिए ना कि उन्हें दूद पिलाना जो व्यक्ति नाग पंचमी के दिन उपवास करता है उसे विशेश कर साइंकाल के समय भूमी की खुदाई नहीं करने चाहिए नाग पंचमी के दिन धर्ती पर हल चलाना ना करें इस दिन दूर्गा पाठ करने से लाब होता है ये दिन um Pastya करें इस दिन नाग देटा को कच्छे दूद से अविशेख करें इससे काड़ों में सफलता विशेश उपार जुन लद से मनवान शीट फरों कि प्रापति होती है यदि जातक कि कुडली में कालसर्फ दोश है तो इस दोश से बचने के लिए उसे नाग पंचमी का ब्रत करना शुब होता है काल सब योग से मुक्त पाने के लिए नाग पंचमी के दिन भगवान शिप को चांदी के नाग और नागिन का जूरा चढ़ाएं धन्यवाद